अब जो अब अपन बात करते हैं कि अपन प्रिडिक्शन कर रहे हैं, अब प्रिडिक्शन करने के लिए अपने को पर्टिकुलर जो भी अपने पास में एक डेटा है अपन क्लाउड यूज़ करेंगे तो वो किसके थ्रू पर्टिकुलर क्लाउड का यूज़ करते हैं, किसमें, प्रोटीन प्रिडिक्शन में बेसिकली। तो वो कौन सा आपका पोर्टल है, JEEVA PORTAL का यूज़ करते हैं बेसिकली। जो आपका JEEVA PORTAL है ये क्या करता है basically, a project that can be analyse the use of cloud technologies for protein structure prediction in JEEVA PORTAL. Basically आपको क्या करेगा ये, जो भी वो वर्क करेंगे उनको एक मिडिलवेयर सर्विस ये प्रोवाइड करेगा कि आपका जो भी ये आपका कोई भी क्लाउड आपका प्रोवाइडर है, अब उसके साथ में जो भी एक कोई भी साइंटिस्ट वर्क करेगा तो आपका जो JEEVA PORTAL होगा बेसिकली वो किससे कनेक्टेड होगा, आपका क्लाउड के साथ में कनेक्टेड होगा। और यहाँ पे किसके साथ में कनेक्टेड होगा, ये, ये यूजर की जो भी डिवाइसेज होंगे उसके साथ में कनेक्टेड होगा। और ये जो JEEVA PORTAL होगा बेसिकली ये क्या कैसे वर्क करेगा, यहाँ पे एज ए मिडिलवेयर वर्क कर रहा है, टेक्निक के थ्रू वर्क करेगा। और ये क्या प्रोवाइड करेगा, डिफरेंट डिफरेंट फैसिलिटीज इसको प्रोवाइड करवाएगा। और ये फैसिलिटीज ये कहाँ से एक्सेस करेगा बेसिकली, ये क्लाउड पे क्या करेगा, इनको स्टोर करेगा और उनको काम पे जहाँ पे उनको रिक्वायरमेंट होगी डिफरेंट में, जैसे ये क्लाउड पे करेगा तो ये क्या कर सकता है, डिफरेंट डिफरेंट साइट से सेम पोर्टल के थ्रू क्या कर सकते हैं, ये एक्सेस कर रहे हैं सेम सर्विसेज को। तो बेसिकली आपका प्रिडिक्शन के लिए किसका यूज करते हैं, JEEVA PORTAL का यूज करते हैं। It is a integrated web portal that enables the scientist to do the prediction task using cloud techniques. Basically this prediction task use machine learning techniques for explaining the secondary structure of protein. तो आपका जो JEEVA PORTAL वो किसका यूज करता है बेसिकली, ये, ये आपका मशीन लर्निंग का भी क्या करता है, यूज करता है। और अब आपने मशीन लर्निंग में आपने स्टडी की होगी कि डिफरेंट डिफरेंट आपके मशीन लर्निंग के भी क्या है आपके पास में, डिफरेंट टाइप है आपके पास में मशीन लर्निंग के भी, तो उन पे क्या करता है आपका JEEVA PORTAL वर्क करता है basically. These techniques will convert the problem in manner so that they can be classified into three phases basically. जो भी अपने पास में अपन क्या कर रहे थे, हाई कंप्यूटेशनल पावर की बात कर रहे थे, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स की बात कर रहे थे कि कैसे वर्क करता है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के थ्रू वर्क करता है, फेसेस के थ्रू वर्क करता है। तो फर्स्ट कौन सी होगी आपकी, इनिशियलाइजेशन करेगा, उसके बाद में क्लासिफिकेशन करेगा, और जो आपकी फाइनल फेस होगी वो कौन सी होगी, आपकी फाइनल फेस होगी। उसमें क्या होगा पर्टिकुलर आपके पास में, जो भी आपके पास में एक फाइनल आउटपुट आता है पर्टिकुलर protein structure का, वो क्या कौन सी फेस में होगा आपके पास में, थर्ड फेस या फिर आपकी फाइनल फेस होगी। सबसे पहले इनिशियलाइज करेगा जो भी डेटा होगा। अब डेटा कहाँ से होगा, जो डेटा वो कलेक्ट करेगा डिफरेंट डिफरेंट ह्यूमन बॉडीज से या फिर जो भी उसके रिसर्च डेटा है उससे, और उसके बाद क्लासिफिकेशन करेगा उस पर्टिकुलर डेटा की, और फिर क्या करेगा उस डेटा को एक फाइनल स्ट्रक्चर प्रोवाइड करेगा। और ये सब किसके थ्रू होगा आपके पास में, कौन सी टेक्निक यूज करेंगे, मशीन लर्निंग की टेक्निक यूज कर, करने से होगा। और बेसिकली ये किसके थ्रू होगा आपके पास में, JEEVA PORTAL और आपकी क्लाउड टेक्नोलॉजीज के कॉम्बिनेशन से। अब पर्टिकुलर बात करते हैं कि आपकी जो फेसेस कैसे वर्क करती हैं, कौन सी फेस में क्या वर्क होगा आपके पास में। It is the already clear by the name. Basically क्या है आपका इनिशियलाइजेशन से क्या हो रहा है आपके पास में कि जो initialize of the protein structure prediction, सबसे पहले इनिशियलाइज करेंगे पर्टिकुलर अपने पास में ये डेटा है। The actual prediction start in the initialization phase. आपकी जो फर्स्ट फेस होगी उसमें क्या होगी, उसमें आपकी जो प्रिडिक्शन होती है वो कहाँ से स्टार्ट होगी, आपकी इनिशियलाइजेशन फेस से आपकी प्रिडिक्शन स्टार्ट होती है। In the second phase the execution is getting Completed concurrently. Basically आपके पास में जो भी सेकंड स्टेप होगी उसमें क्या होगा, एग्जीक्यूशन प्रोसेस होगा। बेसिकली उसके बाद में क्या होगा, this will reduce the computational time. आपके पास में ये कैसे वर्क हो रहा है, एक हाई पावर का कंप्यूटेशनल इन्वायरमेंट आपके पास में वो कहाँ से प्रोवाइड हो रहा है, आपके पास में क्लाउड से प्रोवाइड हो रहा है। वो किसके थ्रू प्रोवाइड हो रहा है, आपको JEEVA PORTAL के थ्रू आपको प्रोवाइड करवाया जाए करवाया गया है। और उसके साथ में क्या हो जाएगी, आपकी जो कंप्यूटेशनल पावर है वो क्या हो जाएगी, आपकी रिड्यूस हो जाएगी। इनकेस अगर आप फिजिकल डिवाइसेस में यूज़ करते हैं या फिर पर्टिकुलर सिस्टम्स आप एक ही साइड से यूज़ कर रहे हैं और आपको एक सर्वर की रिक्वायरमेंट है, उसके लिए हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट है, तो वहाँ पे क्या होता है, आपकी कॉस्ट भी इंक्रीज होती है, कंप्यूटेशनल टाइम भी आपका इंक्रीज होता है। बट जैसे JEEVA PORTAL के थ्रू अपन क्लाउड का यूज करते हैं तो उसमें क्या हो जाएगी, आपके पास में आपका कंप्यूटेशनल टाइम आपका रिड्यूस हो जाएगा और आपकी परफॉर्मेंस क्या हो जाएगी, आपकी इंक्रीज हो जाएगी। The prediction algorithm is then transformed into the task graph and that is submitted to Aneka. अब यहाँ पे किसका यूज कर रहे हैं, प्रोटीन स्ट्रक्चर के लिए कौन से क्लाउड का यूज कर रहे हैं अपन, अनेका का यूज कर रहे हैं। अनेका का यूज कर रहे हैं क्योंकि अनेका के बारे में अपन ने अभी स्टडी की है। अब तो अनेका बेसिकली कैसे वर्क करता है, अब ये सब कहाँ पे होगा आपके पास में, अनेका, अनेका क्या है, अनेका इज ए प्लेटफॉर्म। अब द अनेका का कौन सा रोल आपके प्रोटीन स्ट्रक्चर प्रिडिक्शन में, अपन ने अनेका के बारे में पूरी स्टडी की है और वो आपको क्लियर भी था कि Aneka is a platform and the framework for developing distributed application on the cloud. It harness the spare CPU cycles of a heterogeneous network of desktop PCs and servers of data centers on demand. Basically जब भी रिक्वायरमेंट होगी आपको क्या पड़ता है, डेटा सेंटर आपको प्रोवाइड करता है। आप वहाँ पे पर्टिकुलर आपकी जो भी रिसर्च आपका वर्क कर रहे हो उसको कैसे कर सकते हो आप, अनेका के थ्रू आप क्लाउड पे अनेका का थ्रू आप क्लाउड का यूज कर रहे हो बेसिकली। कि Aneka provides developers with a rich set of APIs, different different APIs का सपोर्ट कर रहा था आपका अनेका। सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर ये क्या करता है, इसका कलेक्शन आपका लार्ज होता है आपके पास में, वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है आपके पास में। तो ये क्या करता है, इसका जो मेंटेनेंस होगा वो कौन करेगा, आपका एडमिनिस्ट्रेटर मेंटेन करेगा। Jeeva is a computational platform. आपका जीवा क्या है, बेसिकली कंप्यूटेशनल प्लेटफॉर्म है, जहां पे आप क्या कर रहे हो, इजीली जो भी आप थ्योरेटिकल पार्ट कर रहे थे, पहले पेपर पे राइट कर रहे थे, वो आप कैसे कर सकते हो, आप एक एल्गोरिदम्स के थ्रू क्या कर सकते हो, एक कम टाइम में पर्टिकुलर प्रोटीन की प्रिडिक्शन आप फाइंड आउट कर सकते हो बेसिकली। अब बात करते हैं कैसे ये वर्क करता है। आपके पास में कोई भी यूजर है, अब ये डिफरेंट डिफरेंट यूजर्स है, डिफरेंट डिफरेंट साइट्स पे ये वर्क कर रहे हैं। इन्होंने इंटरनेट के थ्रू किसका यूज किया अपने, इन्होंने JEEVA PORTAL का यूज किया, जैसे अपन वेब ब्राउजर्स का यूज करते हैं, JEEVA PORTAL का इन्होंने यूज किया। अब ये जो पर्टिकुलर JEEVA PORTAL है आपका, JEEVA PORTAL में क्या कहते हैं, थ्री स्टेप्स में ये वर्क कर रहा था। सबसे पहले क्या कर रहा था, इनिशियलाइजेशन फेस हो गया आपके पास में। उसके बाद में जैसे ये कोई भी इसके पास में एक स्ट्रक्चर इसने प्रोवाइड की, इसको इनिशियलाइज किया, उसके बाद में ये क्या करेगा, इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को इसने क्लासिफिकेशन कर दिया इस स्ट्रक्चर का, डीप स्टडी की पर्टिकुलर स्ट्रक्चर की, और उसके बाद में क्या प्रोवाइड किया, एक फाइनल आउटपुट इसने प्रोवाइड कर दिया। वो किसमें हो गया आपके पास में, फाइनल स्टेट में हो गया आपके पास में।
और उसके बाद में ये किसके थ्रू वर्क कर रहा है बेसिकली आपका JEEVA PORTAL, ये आपके अनेखा के थ्रू वर्क कर रहा है। अनेखा बेसिकली क्या है, एक, एक क्लाउड प्लेटफॉर्म है जो कि आपको क्लाउड की फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड कर रहा है बेसिकली। तो ये क्या हो गया आपके पास में JEEVA PORTAL का और आपके अनेखा का रोल हो गया किसमें, आपके पास में protein structure prediction में बेसिकली।